Hello everyone, welcome to all of you guys. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप सभी का क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आ चुका है और क्या क्लास ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद बीएससी में chemistry honours आप सभी के लिए बेस्ट ऑप्शन है कैरियर के लिए, या फिर कोई और कोर्स करना चाहिए जिससे कि आप इससे ज़्यादा बेटर कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सारा कुछ जानेंगे आज हम लोग chemistry honours के बारे में और आप लोग को एक अच्छा नॉलेज हो जाएगा इस सब्जेक्ट के बारे में इस वीडियो को देखने के बाद। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं chemistry honours के बारे में। देखो, chemistry honours तीन साल का कोर्स है बाकी ऑनर्स की तरह, और इसमें मेजरली आपको केमिस्ट्री पढ़ना पड़ता है और साइड से कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं वो भी पढ़ना होता है। ओके, तो बात करते हैं कि इसमें और क्या क्या होता है एक्चुअल में। देखो, केमिस्ट्री में आपको मेजरली पढ़ना क्या पड़ेगा, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री के इन तीनों पार्ट्स को आपको डीपली पढ़ना पड़ता है तीनों साल, और इसी से आपका chemistry honours होता है। तो जिन लोगों का ट्वेल्थ का बेसिक बहुत ही जबरदस्त था केमिस्ट्री में, यानी कि बहुत जबरदस्त नहीं, आप अच्छा किए हो, अगर आपके पास बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपके लिए chemistry honours अच्छा हो सकता है और आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला, ये कहने का मेरा मतलब है। ना देखो, सबसे पहले आप chemistry honours अगर करना चाहते हो तो आप ये समझ लो कि आपको केमिस्ट्री में इंटरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि देखो यहाँ पे आपको रिएक्शंस वगैरह पढ़ना पड़ेगा, न्यूमेरिकल्स भी पढ़ना पड़ेगा और बहुत सारे कुछ थ्योरेटिकल चीजें होती है वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो आपको इंटरेस्ट होना चाहिए chemistry honours में, तभी मैं सजेस्ट करूंगा कि आप chemistry honours लो, नहीं तो बोरिंग हो जाता है फिर। अगर आपको ये सारा कुछ समझ में आ रहा है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, तभी आपके लिए chemistry honours बेस्ट हो सकता है। बाकी अगर मैं इसका फ्यूचर स्कोप की बात करूँ तो देखो, फ्यूचर स्कोप हर ऑनर्स का बहुत ज्यादा है, अपना अपना फील्ड है हर सब्जेक्ट का, इसका भी है। लाइक केमिस्ट वगैरह बन सकते हो, लैब असिस्टेंट बन सकते हो और बहुत सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे जाके एग्जाम दे सकते हो और अच्छे जॉब पा सकते हो। साथ ही साथ आप नेट का एग्जाम होता है, गेट का एग्जाम होता है, ये सारा कुछ देके आप जो है पीएचडी वगैरह करके जो है रिसर्चर वगैरह, साइंटिस्ट वगैरह या फिर प्रोफेसर वगैरह बन सकते हो। तो ये सारा कुछ ऑप्शन है आपके पास chemistry honours करने के बाद। और इन सब के अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप टीचिंग वगैरह कर सकते हो अगर आपके पास अच्छा नॉलेज रहेगा तब। ओके, तो इसी तरीके से मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास ये सारा कुछ समझने के बाद अगर आपको लगता है कि chemistry honours को आप एंजॉय करोगे एक्चुअल में, तभी chemistry honours रखना। अगर आप लोग सिर्फ पढ़ाई पास करने के लिए कर रहे हो तो आप केमिस्ट्री करो, फिजिक्स करो, मैथमेटिक्स करो, आप कहीं से भी थोड़ा ना थोड़ा नंबर लेके पास हो ही जाओगे। ओके, तो यही कहने का मतलब है। देखो, अब यहाँ पे मैं बात करूंगी कि chemistry honours से कोई अच्छा कोर्स है, तो देखो अगर केमिस्ट्री में आपका इंटरेस्ट है तो अब तो ठीक है, chemistry honours करो। लेकिन इसके अलावा देखो बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं, बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्स हैं जहां पे आपको क्या होगा ना, टेक्निकल नॉलेज दिया जाएगा या फिर प्रोफेशनल कोर्स होगा जो आपको, देखो ये तो सिंपल ग्रेजुएशन है chemistry honours, और बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल कोर्स हैं जिससे कि आपकी प्रोफेशनल नॉलेज जो है, ये प्रोफेशनल टेक्निकल स्किल्स है वो बढ़ जाएगी, तो आपको जो है जॉब पाने में आसानी मिलती है कि सिंपल ग्रेजुएट से ज्यादा आपको उन सारे प्रोफेशनल कोर्स वालों को प्रेफर किया जाता है। तो मैं ये नहीं कहूंगा कि आप chemistry honours नहीं करो, लेकिन हाँ एक चीज मैं कहूंगा कि chemistry honours अगर करते हो तो आप लोग प्लीज गवर्नमेंट कॉलेज से करने की कोशिश करना, किसी प्राइवेट कॉलेज में पचास साठ हजार रुपये साल का देके और ऑनर्स बीएससी का करने का कोई मतलब नहीं बनता। ओके, तो यही कहने का मेरा मतलब है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज सब्सक्राइब करो और लाइक अच्छे से कर दो यार, लाइक नहीं करते हो आप लोग, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी कॉमेंट है प्लीज कॉमेंट करो, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा। Thank you.